हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं ललिता पटेल, सहायक प्राध्यापिका, संत शिरोमणि महाविद्यालय पामगढ़। आज का मेरा टॉपिक है छायावाद। तो आज हम देखते हैं छायावाद का परिचय, उसकी उसकी समय सीमा क्या है। छायावाद के स्वरूप को समझने के लिए उस पृष्ठभूमि को समझ लेना आवश्यक है जिसने छायावाद को जन्म दिया। साहित्य में प्रायः एक नियम देखा जाता है कि पूर्ववर्ती युग के अभावों को दूर करने के लिए परवर्ती युग का जन्म होता है। यानी कि मतलब जिस भी वाद का जन्म हुआ है या जिस काल का जन्म हुआ है, उससे पहले क्या क्या अभाव रही है उसको आ, उस युग के कवियों ने देखा है और आ, उसको दूर करने की कोशिश की है। ठीक उसी तरह से द्विवेदी युग में जितनी भी कमियाँ रही हैं उन कमियों को दूर करने के लिए ही छायावादी कवियों की उत्पत्ति हुई, छायावाद का जन्म हुआ। तो छायावाद की समय सीमा हम देखते हैं 1918 ईस्वी से 1936 ईस्वी तक इसकी समय सीमा है। इसका परिचय आइए हम देखते हैं। सर्वप्रथम तो छायावाद का नामकरण किसने किया, किसने सबसे पहले छायावाद शब्द का प्रयोग किया, तो आइए देखते हैं। छायावाद के नामकरण का श्रेय मुकुटधर पांडेय को दिया जाता है, क्योंकि मुकुटधर पांडेय ने श्री शारदा पत्रिका में एक निबंध प्रकाशित किया जिसमें उन्होंने छायावाद शब्द का प्रयोग किया। छायावाद का विकास द्विवेदी युगीन कविता के पश्चात हुआ। छायावाद से पूर्व हिंदी कोरी उपदेश मात्रा बन गई थी, उसमें सिर्फ समाज सुधार की चर्चा व्यापक रूप से की जाती थी। नैतिकता और उपदेशात्मकता की प्रधानता के कारण कविता में नीरसता आ गई, जिसके कारण छायावाद के कविता में सरसता लाने के लिए कवियों ने प्रकृति को माध्यम बनाया। प्रकृति के माध्यम से मनोभावों का जब चित्रण होने लगा तभी छायावाद का जन्म हुआ। जैसा कि मैंने बताया था कि अपने से मतलब पूर्ववर्ती युग की जो कविताएं हैं उनमें जो अभाव पाया गया है उसको दूर करने के लिए ही परवर्ती युग का जन्म होता है, अर्थात छायावाद का जन्म द्विवेदी युग के बाद हुआ। तो सबसे पहले तो हम देखते हैं कि किन किन विद्वानों ने क्या क्या परिभाषा दिया है। विभिन्न विद्वानों के अनुसार छायावाद की परिभाषा हम देखते हैं। सबसे पहले तो है आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अनुसार छायावाद शब्द का प्रयोग दो अर्थों में समझना चाहिए। एक तो रहस्यवाद के अर्थ में, जहां उसका संबंध काव्य वस्तु से होता है, अर्थात जहां कवि उस अनंत और अज्ञात प्रियतम को आलंबन बनाकर अत्यंत चित्रमयी भाषा में प्रे प्रेम की अनेक प्रकार से व्यंजना करता है। और छायावाद का दूसरा प्रयोग काव्य शैली या पद्धति विशेष के व्यापक अर्थ में है। यहाँ पर आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने दो अर्थ लिया हुआ है, एक तो रहस्यवाद और दूसरा काव्य शैली या पद्धति विशेष। तो रहस्यवाद क्या है? इसमें जैसे कि बताया गया है अज्ञात प्रियतम, यानी कि जो अज्ञात सत्ता है जिसको जानने की इच्छा है, आ, मन में जिज्ञासा है, वो क्या कहलाता है? रहस्यवाद कहलाता है। और काव्य शैली यदि हम देखते हैं तो काव्य शैली हर कवि, यानी कि एक कवि अपनी कविता में अर्थ भावना व्यक्त करने के लिए जो उपयोग करता है, जिस शैली का उपयोग करता है, वो क्या कहलाता है? काव्य शैली कहलाता है। तो इस तरह से आचार्य रामचंद्र शुक्ल का परिभाषा हो गया, जिसमें रहस्यवाद को और काव्य शैली को बताया गया। डॉक्टर नगेंद्र के द्वारा हम देखते हैं, डॉक्टर नगेंद्र ने कहा है छायावाद स्थूल के प्रति सूक्ष्म का विद्रोह है। स्थूल यानी कि जो जिस चीज़ को हम देख सकते हैं और सूक्ष्म यानी कि जिसको हम सिर्फ महसूस कर सकते हैं। तो इसमें क्या बताया हुआ है डॉक्टर नगेंद्र ने, स्थूल के प्रति सूक्ष्म का विद्रोह। अब डॉक्टर रामकुमार वर्मा के अनुसार देखते हैं, परमात्मा की छाया आत्मा में, आत्मा की छाया परमात्मा में पड़ने लगती है, तब छायावाद की सृष्टि होती है। जयशंकर प्रसाद के अनुसार देखते हैं, जब वेदना के आधार पर स्व अनुभूतिमयी अभिव्यक्त होने लगी तब हिंदी में उसे छायावाद के नाम से अभिहित किया गया। ध्वन्यात्मकता, लाक्षणिकता, सौंदर्यमय प्रतीक सौंदर्यमय प्रतीक विधान तथा उपचार के साथ स्व अनुभूति की विवृत्ति छायावाद की विशेषताएं हैं। यानी कि जयशंकर प्रसाद की परिभाषा में सारी आ, मतलब छायावाद कविता की विशेषता आ गई है। जैसे इसमें स्वानुभूति, अपनी जो अनुभूति है व्यक्त करने लगी जिस युग में कवि, उस वो क्या कहलाती है? छायावाद। और छायावाद में अनेक लाक्षणिक शब्दों का प्रयोग किया गया, सौंदर्यमय चित्रण किया गया, जैसे प्रकृति का चित्रण हो, चाहे नारी के सौंदर्य का चित्रण हो, प्रतीक विधान का। तो इस तरह से ये जयशंकर प्रसाद की परिभाषा हो गई। अब महादेवी वर्मा का हम देखते हैं। महादेवी वर्मा ने कहा है छायावाद तत्वतः प्रकृति के बीच जीवन का उद्गीत है, यानी कि अपनी जीवन का गाना है, गीत, उद्गीत यानी कि गाना या गीत कहा है महादेवी वर्मा ने। ये तो हो गया अलग अलग विद्वानों के द्वारा परिभाषा। अब विद्वानों की परिभाषाओं से क्या स्पष्ट होता है इसको जरा देखते हैं, क्या विशेषताएं निकलती हैं।
तो छायावाद में स्थूलता के स्थान पर सूक्ष्मता दिखाई देती है। छायावादी काव्य में रहस्यवादी प्रवृत्ति विद्यमान दिखाई देती है, विद्यमान है। छायावाद प्रेम, प्रकृति व सौंदर्य का काव्य है। छायावाद में स्व अनुभूति की प्रधानता है। इस तरह से इन विद्वानों की परिभाषाओं से हमें पता चलता है। अब छायावाद की विशेषताओं को भी हम देखेंगे। उससे पहले हम देखते हैं कि छायावाद के चार आधार स्तंभ कवि कौन कौन हैं, इनका नाम जान लेते हैं। पहला है जयशंकर प्रसाद, जिनका जन्म अठारह सौ नवासी में काशी के संपन्न परिवार में हुआ, वैश्य परिवार में इनका जन्म हुआ और इनकी मृत्यु उन्नीस सौ सैंतीस में हुई। दूसरा है सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, जिनका जन्म बंगाल के महिषादल राज्य में अठारह सौ निन्यानवे ईस्वी में हुआ और उन, उनकी मृत्यु जो है उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में हुई। तीसरा है सुमित्रा नंदन पंत, कोसानी नामक स्थान पर इनका जन्म उन्नीस सौ ईस्वी में हुआ और उन्नीस सौ सतहत्तर ईस्वी में इनकी मृत्यु हुई। महादेवी वर्मा का जन्म फर्रुखाबाद में हुआ कायस्थ परिवार में 1907 ईस्वी को और उन्नीस सौ सतासी ईस्वी को इनकी मृत्यु हो गई। अब हम देखते हैं छायावाद की विशेषताएं। तो पहला है आत्मा अभिव्यक्ति। अब आत्मा अभिव्यक्ति यानी कि अपनी भावनाओं को खुलकर व्यक्त करना। आत्मा अभिव्यक्ति यानी कि अपनी भावनाओं को व्यक्त करना। तो इसमें आ, मतलब देखा गया है कि छायावादी कविता में कवियों ने अपने व्यक्तिगत जीवन की निजी प्रसंगों को खोजने का प्रयास किया, उसको खुलकर व्यक्त करने का प्रयास किया। जैसे कि हम सूर्यकांत त्रिपाठी निराला के उदाहरण से देखते हैं, मतलब राम की शक्ति पूजा कविता में जो उन्होंने लिखा हुआ है, धिक जीवन जो पाता ही आया है विरोध, धिक साधन जिसके लिए सदा ही किया शोध। तो यहाँ पर सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी मतलब अपने आप को आ, मतलब जो अपने जीवन में विरोध झेलते आए हैं उसको उन्होंने इस कविता के माध्यम से अभिव्यक्त किया हुआ है। अब अगला देखते हैं दूसरा सौंदर्य चित्रण। तो सौंदर्य चित्रण में किस तरह से इन्होंने वर्णन किया हुआ है देखते हैं। छायावादी कवि जो है मूलतः प्रेम व सौंदर्य के कवि रहे हैं। छायावादी कवियों ने नारी को उसकी प्रेमिका के रूप में ग्रहण किया जो हृदय व यौवन की संपूर्ण विभूतियों से परिपूर्ण है। जैसे कि इस उदाहरण के माध्यम से हम देखते हैं, नील परिधान बिच सुकुमार खुल रहा मृदुल अधखुला अंग, यानी कि नारी के सौंदर्य का चित्रण यहाँ पर किया किया गया है। जैसे आ, ये जो उदाहरण है जयशंकर प्रसाद की कामायनी, कामायनी महाकाव्य के अंतर्गत श्रद्धा के सौंदर्य का चित्रण जयशंकर प्रसाद जी ने किया हुआ है। अगला देखते हैं नारी का उदात्त रूप में चित्रण। उदात्त रूप यानी कि ऊंचा रूप, यानी कि आ, मतलब उसका जो स्थान है वो ऊंचा रखा गया। तो इसको देखते हैं हम, इसके उदाहरण के माध्यम से देखते हैं। नारी तुम केवल श्रद्धा हो विश्वास रजत नग पग तल में, यानी कि नारी की बाहरी सौंदर्य का वर्णन न करके उसकी जो आंतरिक सौंदर्य है उसका वर्णन इसमें किया गया है। नारी को ही मतलब क्षमा, विश्वास, मतलब सखी, प्रेयसी बनाकर उन्होंने सामने पेश किया हुआ है जयशंकर प्रसाद ने। ये भी कामायनी से ही है। अब देखते हैं प्रकृति चित्रण। प्रकृति चित्रण जैसा कि मैंने पहले ही बताया है कि चाहे प्रकृति की सौंदर्य का चित्रण हो या नारी के सौंदर्य का चित्रण हो, मतलब छायावादी कवियों ने किया हुआ है। जैसे उदाहरण हम देखते हैं, छोड़ द्रुमों की मृदु छाया तोड़ प्रकृति से भी माया, बाले तेरे बाल जाल में कैसे उलझा दूं लोचन, भूल अभी से इस जग को। यानी कि मतलब यहाँ कोमल डालियों की जो छाया है और प्रकृति की जो माया है उसको छोड़कर किसी मतलब दूसरे की जाल में मैं कैसे उलझ जाऊँ, इस तरह से आ, कहा गया है। और जैसे देखा गया है कि प्रकृति सिर्फ देता ही गया है, बदले में कुछ अपेक्षा नहीं करती है। तो इसी कारण से छायावादी कवियों ने प्रकृति का खुलकर चित्रण किया हुआ है। आप देखते हैं दुख और वेदना की अभिव्यक्ति। पांचवा, दुख और वेदना की अभिव्यक्ति जो है प्रमुख रूप से मतलब महादेवी वर्मा जो कवित्री हैं उनके कविता में देखा गया है। जैसे उन्होंने अपने आप की तुलना एक नीर भरी बदली से की है, बादल से किया हुआ है, जो मतलब <coughs> वर्षा की पानी है उससे। उदाहरण में देखते हैं, मैं नीर भरी दुख की बदली विस्तृत नभ का कोई कोना, मेरा ना कभी अपना होना परिचय इतना इतिहास यही, उमड़ी कल थी मिट आज चली। यानी कि जो बादल छाए रहती है, पूरा बादल में छाए रहती है, लेकिन आ, उसका कोई मतलब कोई भी कोना उसके लिए एक घर नहीं बन सकता। इतना मतलब पूरे आकाश में छाया रहता है, लेकिन उसके लिए कोई भी जगह नहीं होता है, वो गिरती है फिर भी बरसात होती ही है। उसी तरह से महादेवी वर्मा ने अपनी दुखों की तुलना उससे की है। आइए देखते हैं छठवां, रहस्यवाद। अब रहस्यवाद शब्द को मैंने पहले ही समझाया है कि जिसको जानने की इच्छा हो। तो आइए देखते हैं हम पंत पंत जी की मौन निमंत्रण कविता के उदाहरण के माध्यम से। ना जाने कौन आए दुति मान, जान मुझको अबोध अनजान, सुझाते हो तुम पथ अनजान, फूंक देते हो छिद्रों में गान। यानी कि यहाँ पर पंत जी कह रहे हैं, एक अज्ञात सत्ता को कह रहे हैं कि मतलब तुम कौन, हे प्रकाश के पुंज, तुम कौन हो जो मुझे अबोध अनजान जान के रास्ता दिखा रहे हो और बासु, प्राण रूपी जो बांसुरी के छिद्र हैं उसमें फूंक डाल रहे हो। गान मतलब एक तरह से गीत जो है तुम डाल रहे हो। तो अगला देखते हैं हम सातवां, कल्पनाशीलता। कल्पनाशीलता में दोस्तों देखते हैं कि छायावादी कविता में मतलब अधिकतर कल्पना प्रधान देखा गया है। जैसे दिवस का इनमें रजत प्रसाद, उषा का स्वर्ण सुहाग, निशा का तुहिन अश्रु श्रृंगार, सांझ का निःस्वन राग। यानी कि एक तरफ पश्चिमी विज्ञानवादी बौद्धिकतावादी संस्कृति तो दूसरी तरफ भारतीय भावुकता, यानी कि कल्पना प्रधान रही है एक तरह से। भारतीय जो कविता है वो कल्पना प्रधान रही है और छायावाद में खास करके कल्पना का प्रयोग किया गया है। अगला देखते हैं आठवां, शिल्पगत विशेषताएं। छायावादी कवियों ने अपने काव्य में लाक्षणिकता का प्रयोग किया है, जिससे भाषा अत्यंत सशक्त एवं प्रभावमयी बन गई है। जैसे उदाहरण के माध्यम से देखते हैं, नीरव संध्या में प्रशांत डूबा है सारा ग्राम प्रांत। यहाँ कवि शांत की अधिकता को बताते हैं। सारा ग्राम प्रांत शब्द सहित संध्या में डूबा हुआ है। ये जो डूबा शब्द है वो लक्षणा शब्द शक्ति है। अब देखते हैं बिंब योजना। बिंब योजना में किस तरह किस तरह के बिंब का प्रयोग आ, किया हुआ है छायावादी कवियों ने, उसको उदाहरण के माध्यम से देखते हैं। यहाँ पर जैसे खास करके श्रव्य बिंब का प्रयोग किया गया है। छ झम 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 मेघ बरसते रे सावन के, छम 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 गिरती बूंदें तरुओं के छनके। अब यहाँ पर श्रव्य बिंब का प्रयोग बहुत अच्छे से चित्रित किया है छायावादी कवियों ने। अब देखते हैं दसवां, प्रतीक योजना। छायावादी काव्य की एक महत्वपूर्ण विशेषता प्रतीक योजना है। कवि विभिन्न प्रतीकों के द्वारा अपनी बात कहता है।
और इससे उसकी कथन में वक्रता आ जाती है। तो इसको उदाहरण के माध्यम से हम देखते हैं। निशा को धो देता राकेश, चांदनी में जब अलकें खोल, कली से कहता था मधुमास, बता दे मधु मदिरा का मोल। यानी कि निशा का अर्थ है मतलब रात्रि और राकेश का अर्थ है रात्रि का भगवान। तो इस तरह से आ, इसमें दिया गया है निशा, राकेश, कली, मधुमास आदि के माध्यम से नायक नायिका के प्रेम की अभिव्यक्ति मिलती है। प्रकृति के ये पदार्थ जो है उपमान नहीं है, प्रतीक हैं, उसको इसमें छायावादी कवियों ने दर्शाया हुआ है। धन्यवाद दोस्तों।